स्वागत है आप सभी का। जैसे ही सीटेट के एग्ज़ाम का रिजल्ट जारी होता है, इसके बाद आप में से बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन पूछना शुरू करते हैं कि सर हम लोगों को हमारे जो सीटेट एग्ज़ाम का मार्कशीट है और सर्टिफिकेट है ये किस तरीके से मिलेगा, क्या इसका कोई हार्ड कॉपी हमारे घर तक भेजा जाएगा? तो आज की वीडियो में हम लोग इसी बात को समझेंगे और ये जानेंगे कि किस तरीके से आप लोग अपना जो सीटेट का आपका मार्कशीट है और सर्टिफिकेट है ये आप लोगों को मिलेगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन का तो आप लोगों को आंसर दे दें कि जो आप लोगों का सीटेट का मार्कशीट और सर्टिफिकेट है ये इसका कोई भी हार्ड कॉपी आपके घर पर नहीं भेजा जाएगा। ये आप लोग को ऑनलाइन डिजी लॉकर से ही डाउनलोड करना पड़ेगा। तो आइए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग डिजी लॉकर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप लोग को अपने गूगल में डिजी लॉकर खोल लेना है। यहाँ आपके सामने में हम लोग डिजी लॉकर को ओपन करते हैं। ये आपके सामने डिजी लॉकर खुल गया और इसके बाद हम लोग डिजी लॉकर को ओपन करते हैं और यहाँ पर आपको साइन इन का ऑप्शन मिल जाएगा। जो लोग पहली बार आ रहे हैं, जिन्होंने पहली बार सीटेट का एग्ज़ाम दिया है और अभी तक उनका डिजी लॉकर का अकाउंट नहीं खुला है, तो उन लोगों को साइन इन से पहले साइन अप करना पड़ेगा। साइन अप का मतलब है कि उन लोगों को अपना अकाउंट पहली बार यहाँ पर बनाना पड़ेगा। हमारा अकाउंट पहले से बना हुआ है तो यहाँ पर हम लोग साइन इन करेंगे। जिनका अकाउंट नहीं बना है वो लोग ध्यान रखेंगे कि वो अपना आधार नंबर देकर, जो आपका आधार कार्ड में नंबर होगा इस नंबर को देकर और अपना साथ में एक मोबाइल नंबर देकर आप अपना डिजी लॉकर पे अकाउंट बना सकते हैं। तो हमारा अकाउंट चूँकि पहले से बना हुआ है इसलिए हम लोग यहाँ पर सीधा साइन इन करते हैं। यहाँ पर हम लोगों ने साइन इन का बटन प्रेस कर दिया है और आपके सामने में खुल गया। आप यहाँ पर नीचे में देख पा रहे होंगे कि लिखा हुआ आ रहा है कि do not have an account sign up. अगर आपका पहले से अकाउंट नहीं बना हुआ है डिजी लॉकर में तो यहाँ पर आप साइन अप कर सकते हैं और जो जो जानकारी आपको वहाँ पर मांगी जाएगी वो जानकारी आप अपना डाल सकते हैं। यहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं। मोबाइल नंबर सिक्योरिटी पिन को हमने डाल दिया है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। आपको इस ओटीपी को यहाँ पर डालना है। हमारे मोबाइल पर एक ओटीपी आ गया है। हमने इस ओटीपी को यहाँ से कॉपी कर लिया और यहाँ पर पेस्ट कर दिया और इसके बाद हम लोग इसको सबमिट कर देते हैं। सबमिट करने के बाद हम लोग का जो डिजी लॉकर का अकाउंट है ये खुल जाएगा आपके सामने में। यहाँ पर हमने पहले से ही डिजी लॉकर के अकाउंट में अपना जो सीटेट का सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो आपको दिखा देते हैं। और अगर आप में से कोई पहली बार आ रहे हैं तो उनके लिए भी बता देंगे कि किस तरीके से वो अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए कि आपके सामने में इशूड डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन है। तो इशूड डॉक्यूमेंट्स में हमारा जो यहाँ पर आप सबसे नीचे जा रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टीचर्स एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट और मार्कशीट यहाँ पर है। इसको अगर यहाँ पे हम लोग ओपन का ऑप्शन क्लिक करते हैं तो ये खुल जाएगा या फिर आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। लेकिन जो पहली बार आ रहे हैं उनको क्या करना है, उनके उनको क्या करना है कि सर्च डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पे जाएंगे। वो सर्च डॉक्यूमेंट्स में जाने के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपके सामने में नीचे में सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑप्शन होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है सेंट्रल गवर्नमेंट। यहाँ पर सबसे पहले आधार कार्ड है, फिर एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट लिखा हुआ है। आपको यहाँ पर central board of secondary education इस पे आना है। इस पर आने के बाद आप नीचे पे नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पर आपको दिखाई देगा, आप यहाँ देखिए नीचे दिखाई दे रहा है टीचर्स एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट और टीचर्स एलिजिबिलिटी मार्कशीट। तो आपको इन दोनों से मतलब है। जब आप सीटेट का मार्कशीट और सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद चूँकि हमारा पहले से हमने साइन इन करके रखा है तो मेरा नाम यहाँ पे दे रहा है और आपको क्या करना है कि यहाँ पर अपना रोल नंबर डाल देना है। रोल नंबर जिस साल का आप, जैसे कि यहाँ पर आपके सामने में दिखाई दे रहा होगा कि 2018 दिसंबर में सीटेट का एग्ज़ाम हुआ था, तो आप इस साल का निकालना चाहते हो तो इसका मतलब कि यहाँ पर जो भी सामने में आ रहा है इनमें से आपको जिस साल का निकालना है उसका यहाँ पर ऑप्शन चुन लेना है। जैसे कि हम लोग यहाँ पर 2021 जनवरी का ऑप्शन चुन लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम अपना रोल नंबर डाल देंगे। यहाँ पर इमेजिनरी रोल नंबर हम दे रहे हैं। मान लीजिए किसी का अगर रोल नंबर है one two three four five six seven eight nine zero. ऐसा करने के बाद यहाँ पर गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर देना है। अपना गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में वो सर्टिफिकेट ऑटोमेटिकली सामने आ जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग सीटेट का जो मार्कशीट है या फिर सर्टिफिकेट है इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। हमारे चैनल के साथ इसी तरह आप लोग जुड़े रहिए। लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। Thank you.